नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने बात की थी चंद्रमा और केतु की युति अगर आपके चार्ट में छठे भाव में बन रही हो तो इसके किस प्रकार के परिणाम आप लोगों को मिल सकते हैं। इस वीडियो में जानेंगे सेवन्थ हाउस के बारे में। सेवन्थ हाउस में अगर चंद्रमा और केतु आपकी कुंडली में साथ हैं तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अटैचमेंट आपको शुरुआत में फील होगी जब आप मैरिज करेंगे। मैरिज के समय में आप अपने पार्टनर को कभी भी छोड़ नहीं पाएंगे, एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग आपको क्रिएट होती हुई दिखेगी। इसके अलावा आपकी लाइफ में मैरिज और आपका जो बिजनेस है उनको लेके सबसे ज़्यादा चिंताएं आप लोगों को रहने वाली है और बार-बार आप अपना व्यू चेंज करते रहें, बार-बार अपना दृष्टिकोण चेंज करते रहें, बार-बार अपना डिसीजन आप चेंज करते रहेंगे, ऐसा हो सकता है। तो कोई भी एक डिसीजन पे बने हुए रहना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। इस प्रकार की कंडीशन में आपको बार-बार कुछ मानसिक रूप से परेशानियां या चिंता, अवसाद, इस प्रकार की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं। अब ये आपका सप्तम भाव आपकी एक इमेज को प्रदर्शित करता है जनता के सामने। तो हो सकता है कि आप दिखने में बहुत ज़्यादा स्मार्ट दिख रहे हो, बहुत ज़्यादा तेज इंसान दिख रहे हो, चालाक दिख रहे हो, लेकिन आपके वास्तविक रूप से अगर देखा जाए तो आपको बहुत सारी ऐसी मानसिक चिंताएं, अवसाद की समस्या, ये सब आपकी लाइफ में रहेंगी। लेकिन आप ओवरऑल जब लोग आपको देखेंगे तो काफ़ी अच्छे इंसान आप दिखेंगे और बहुत ही खुश मिजाज दिखेंगे। इसके अलावा ऐसे जातकों को कभी-कभी दिखावा करने की बहुत ज़्यादा इच्छा रहती है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट भी दिखाते हैं। अब चंद्रमा और केतु की जो ये युति बन रही है सप्तम में, सप्तम भाव में जब आप मैरिज करेंगे, मैरिज के बाद ये आपके पार्टनर से आपको बहुत ज़्यादा अटैच करेगा और इस प्रकार से अटैच करेगा कि आप अपने पार्टनर के बिना नहीं रह सकते, एक पल भी आपका उनके बिना बिताना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है, जैसे जैसे आपका मैरिड लाइफ आगे बढ़ती है, वैसे वैसे यहाँ पर चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं होंगी। हो सकता है इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव से घिर जाएँ। तो पार्टनर के साथ इमोशनल कनेक्शन बहुत ही स्ट्रांग होने के चांसेस हैं। आपका जो पार्टनर होगा काफ़ी सुंदर हो सकता है और आपका पार्टनर काफ़ी इमोशनल हो सकता है। आपका पार्टनर का जो रुचि है वो तंत्र मंत्र में, ज्योतिष में, इस प्रकार की विद्याओं में हो सकती है। इसके अलावा आपका पार्टनर कभी-कभी बिना कोई बात के फाइट करने वाला या मूडी हो सकता है, सनकी हो सकता है। इसके अलावा देखा जाए तो चंद्रमा और केतु की युति में आपको बार-बार ऐसी कुछ घटनाएं आपके जीवन में घटेंगी जिसकी वजह से आपको टेंशन रहेगी जीवन में, यानी आपका जो माइंड है वो स्टेबल नहीं रहने वाला है, आपका ध्यान एक जगह केंद्रित लंबे समय तक नहीं रह सकता। इस प्रकार के कंजक्शन की वजह से आपको आध्यात्मिक दुनिया की जानकारी या आध्यात्मिक जो विषय हैं उनकी जानकारी बहुत ज़्यादा होगी। अकल्ट के फील्ड में आप बहुत कुछ कर सकते हैं। इसके अलावा आपका जो पार्टनर होगा वो भी अकल्ट के फील्ड में इंटरेस्टेड होगा हाईली।
इसके साथ साथ हो सकता है कि आपको जो सपने आते हैं रात को, जो ड्रीम्स आते हैं, ड्रीम्स में आपके कुछ आपके सांप वगैरह दिखे आपको, या और भी कुछ भयानक चीज़ें आपको दिखें, भूत प्रेत के सपने आए आपको, इस प्रकार की स्थितियाँ बन सकती हैं। चंद्रमा और केतु की ये युति आपको बिजनेस में भी काफ़ी बार उथल पुथल मचाती है। साथ ही साथ ये अगर आप पार्टनरशिप कर लेते तो पार्टनरशिप में डिटेच कर देती है। बार बार आप अपना बिजनेस चेंज करते रहें, एक बिजनेस से दूसरे बिजनेस में जाते रहें और आपका पैसा व्यर्थ होता जाएगा। ये सारी परेशानियां रहती है। इसके अलावा जातक कभी भी कॉन्फिडेंटली अपना डिसीजन नहीं ले पाता इस प्रकार के कंजक्शन के होते हुए। और साथ ही आप बहुत सारे रॉन्ग डिसीजन भी ले लेंगे। जैसे कि हो सकता है कि आप अपनी मैरिज के लिए एक रॉन्ग पार्टनर को चुन लें और आप अचानक से मैरिज करें। कभी-कभी ऐसी स्थिति में लव मैरिज के चांसेस भी बन जाते हैं, क्योंकि आपका किसी ना किसी से स्ट्रॉन्ग एक बॉन्डिंग बन जाती है और बॉन्डिंग बनने के बाद में आपको लगता है कि उसी के साथ आप मैरिज कर रहे हैं, लेकिन आगे चलकर वो जो बॉन्डिंग है वो वैसी की वैसी नहीं रहती। वहाँ पर काफ़ी सारे बदलाव आ जाते हैं, वहाँ पर काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो आपके अकॉर्डिंग नहीं होती हैं। तो ऐसी कंडीशन में जो आप जिस प्रकार का पार्टनर चाहते हैं शायद उस प्रकार का पार्टनर आपको ना मिले। हो सकता है वो शुरुआत में आपके अकॉर्डिंग ही हो, लेकिन जैसे ही आपकी मैरिज हो जाएगी वैसे ही आपको उसमें बहुत सारी कमियां देखने को मिलेंगी। इसके अलावा आपका पार्टनर बहुत सारी और समस्याओं से भी घिरा हुआ हो सकता है। आपका पार्टनर बहुत अच्छा क्रिएटिव हो सकता है, लेकिन क्रिएटिविटी के मामले में वो अपने ऊपर कॉन्फिडेंट नहीं ला पाएगा। साथ ही इस प्रकार के कंजक्शन में आपको बार-बार मैरिड लाइफ में डिटेचमेंट वाली फीलिंग्स आने लगेंगी। तो हो सकता है कि आप एक एज के बाद निश्चित रूप से अपने पार्टनर से डिटेच हो जाएंगे और आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो इमोशनल कनेक्शन है वो इसमें भागीदार होगा, वो इसमें उसकी जिम्मेदारी होगी कहीं ना कहीं। तो एक जो बॉन्डिंग है वो लिमिट में ही होनी चाहिए और आप इमोशनली अगर किसी से भी कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पे ज़रूरी नहीं कि आपका फिजिकल अटैचमेंट भी हो। तो चंद्रमा और केतु की युति आपको बहुत कुछ यहाँ पे प्रभावित करने वाली है, ओवरऑल आपकी पूरी लाइफ को प्रभावित करने वाली ये कंजक्शन है। अब आपकी कुंडली में आप ये देखें कि चंद्रमा कौन से भाव का स्वामी होकर सप्तम में बैठा हुआ है। जिस भाव का चंद्रमा स्वामी होकर सप्तम में बैठा है उस भाव की चीज़ों को आप इस भाव से प्राप्त करने की कोशिश करेंगे और आप उन चीज़ों से बहुत जल्दी डिटेच भी हो जाएंगे। जैसे अगर मान लीजिए किसी का चंद्रमा का जो भाव है वो इलेवेंथ हाउस है, इलेवेंथ हाउस होने की वजह से आपका जो पार्टनर है वो अहम भूमिका अदा करेगा आपके नेटवर्क सर्कल में। तो हो सकता है कि आप अपने पार्टनर की किसी परेशानी की वजह से या पार्टनर के किसी सलाह की वजह से अपने जो आपका नेटवर्क सर्कल है उससे भी अलग हो जाएं। तो बहुत सारे ऐसे दोस्त आपके नेटवर्क में हो सकते हैं जिनसे आपका बाद में कोई कॉन्टेक्ट ना रहे। साथ ही आप जो पैसा अर्न करेंगे या कोई भी बिजनेस करेंगे तो उसमें जो भी पैसा आपको मिलेगा उसकी चाहत आपके मन में नहीं होगी। तो धन कमाने की इच्छा या धन कमाने की चाहत भी यहाँ पे ख़त्म होती हुई दिख सकती है। तो जिस भाव का चंद्रमा स्वामी बन रहा है आपके चार्ट में, उस भाव की चीज़ों को आप एक समय बाद एक्सेप्ट करना बंद कर देंगे या उनकी चाहत खत्म हो जाएगी।
इसके अलावा सबसे मेन समस्या इसमें यह आती है कि आपको मानसिक रूप से परेशानियां बहुत ज़्यादा आएंगी चंद्रमा और केतु के होते हुए। साथ ही मानसिक रूप से अनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी, तो अपने आप को मानसिक रूप से स्टेबल करना जरूरी है। और कभी-कभी आप अपनी खुद की गलतियों की वजह से खुद को नुकसान पहुंचा लें, कभी-कभी आप कुछ ऐसी गलत आदतें अपना लें पार्टनर के साथ जिसकी वजह से दोनों को ही नुकसान हो। साथ ही आपका पार्टनर और आप दोनों एक दूसरे को फिजिकली भी हार्म कर सकते हो, आपको मेंटली हरास तो होगा ही होगा। तो ये सब बातों का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। चंद्रमा और केतु के इस भाव में युति बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग को दिखाती है। कहीं ना कहीं कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं आपके नेटवर्क में जिनके साथ आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग बनेगी, लेकिन एक समय बाद सडनली आप उनसे दूर हो जाएंगे। इसी प्रकार की स्थिति आपके पार्टनर के साथ भी बनेगी। आपके पार्टनर के साथ आपको शुरुआत में बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग देखने को मिल सकती है, लेकिन शादी के बाद जैसे जैसे आपका टाइम बीतेगा वैसे वैसे आपको लगेगा कि जैसे आप अपने पार्टनर से दूर होते जा रहे हैं और एक समय बाद आप फुली उनसे डिटेच हो जाएंगे। इसके अलावा कभी-कभी ये भी देखने को मिलेगा जब आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होगी, आपका पार्टनर कुछ और बोल रहा है, आप कुछ और बोल रहे हैं। इसके अलावा आप जो बिजनेस करेंगे उसके बाद आपकी रुचि उस बिजनेस में कुछ समय बाद ख़त्म हो जाएगी। तो ये स्थितियाँ देखने को मिल सकती हैं। अब आपके राहु लगन में बैठे हुए होते हैं और राहु की दृष्टि भी चंद्रमा पे होती है। अब चंद्रमा को आपको देखना पड़ेगा, चंद्रमा जितना ज़्यादा क्लोज है केतु के उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिटेचमेंट के चांसेस आगे चलकर बनने वाले हैं। तो जातक को हमेशा एक शिकायत बनी रहेगी सप्तम भाव के कार्यों और सप्तम भाव की चीज़ों को लेके। उसको अपने पार्टनर में कोई ना कोई कमी अवश्य दिखेगी या पार्टनर को वो बार-बार कोई ना कोई ऐसी शिकायत करता रहेगा। इसके अलावा अगर पार्टनर का ओवरऑल नेचर के बारे में हम बात करें तो पार्टनर आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा, इमोशनली वो बहुत ही अच्छा होगा और उसको हो सकता है कि कुछ उसके गलत डिसीजंस हो सकते हैं या उसका मेंटली जो माइंड है वो स्टेबल ना रहे, ऐसा हो सकता है। साथ ही साथ वो थोड़ा सा सेक्रेट टाइप का हो सकता है जिसको आपको समझने में बहुत समय लग सकता है। तो जब आप मैरिज कर रहे होते हैं उसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा टाइम अपने पार्टनर को आपको देना ज़रूरी रह जाएगा। इसके अलावा पार्टनर के साथ इमोशनली अगर आप कनेक्टेड हैं तो हो सकता है कि फिजिकली भी उतने ही ज़्यादा कनेक्टेड हो, लेकिन जब आपका इमोशनल कनेक्शन हटने लगता है तो आप कहीं ना कहीं फुली डिटेच होते हैं, यानी आप फिजिकली भी उससे डिटेच हो जाते हैं और भी मामलों में उससे डिटेच होने की कोशिश करते हैं। तो सबसे मेन यही है कि अगर आपको डिटेचमेंट नहीं चाहिए तो आप एडजस्ट करके चलेंगे, तभी ऐसा हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के साथ खुश रह सकते हैं। लेकिन आपको चीज़ें बहुत ही अलग वे में चाहिए और आपका पार्टनर एक सिंपल तरीके से आपको चीज़ें प्रोवाइड करेगा, तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा असंतुष्टि ये कंजक्शन आगे चल के आपको दिखा रहा हो। साथ ही साथ आप, आपका जो पार्टनर होगा उसकी इमेज बहुत अच्छी होगी पब्लिक में। आपका पार्टनर बहुत ही ज़्यादा डिपेंड रहने वाला होगा आपके ऊपर, वो आपका सहारा लेगा और जीवन में आगे बढ़ने के लिए उसको आपका साथ अवश्य चाहिएगा।
तो इस प्रकार का पार्टनर आपका हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा केयर करने वाला हो सकता है। लेकिन मेन समस्या ये है कि आपके और उनके बीच में जो अंडरस्टैंडिंग है वो लंबे समय तक कायम नहीं रह पाएगी। तो इस प्रकार के कुछ रिजल्ट्स आप लोगों को मिल सकते हैं जब भी चंद्रमा और केतु आपके सप्तम भाव में युति कर रहे हों। अगर इस प्रकार के रिजल्ट आपको मिले हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं।